So hey guys, welcome back to your channel Trading University. So guys, एक और बढ़िया ipo का review मैं आप लोगों के लिए लेके आ चुका हूं। एक और बढ़िया ipo के बारे में बात करेंगे, फाइनेंशियल से लेके पीयर कंपैरिजन से लेके अलॉटमेंट डेट से लेके जो हमारी इंपॉर्टेंट डेट्स हैं और कौन से कैप प्राइस पे आपको apply करना है, कौन सी कैटेगरी बेस्ट रहेगी आप लोगों के लिए apply करने के लिए और कितना ही बढ़िया और तगड़ा ग्रे मार्केट प्रीमियम ये कंपनी का। तो गाइस आज हम बात करेंगे आपकी exicom tele systems के बारे में कि कंपनी करती क्या है, इंकॉर्पोरेट कब हुई थी, सब चीजों के बारे में बात करेंगे। So guys Exicom tele systems के बारे में बात करूं तो जो कंपनी है वो इंकॉर्पोरेट हुई थी 1994 में। 1994 में जो आपकी कंपनी थी वो इंकॉर्पोरेट हुई थी। जो कंपनी का पहला बिजनेस है वो पावर सिस्टम्स का। कंपनी का फर्स्ट बिजनेस है पावर सिस्टम्स का। और अगर मैं कंपनी के सेकंड बिजनेस की बात करूं तो जो कंपनी का सेकंड बिजनेस है वो है ईवी चार्जिंग सॉल्यूशंस का। आपके ईवी क्या होता है? आपका होता है EV stands for electric vehicles. So company का फर्स्ट बिजनेस है पावर सिस्टम्स का और जो कंपनी का सेकंड बिजनेस है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग सॉल्यूशंस का है। सो गाइस अगर नेक्स्ट स्लाइड पे चले हम लोग, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं तो जो इशू साइज है कंपनी का, जो हमारी कंपनी का exicom tele systems का जो you know issue size है वो 429 करोड़ का है। 429 करोड़ में से जो आपका फ्रेश इशू है, फ्रेश इशू की बात करूं तो 329 करोड़ का आपका फ्रेश इशू है और जो आपका ओएफएस है, ऑफर फॉर सेल है आपका, वो अप्रॉक्सीमेटली 100 करोड़ का है। और गाइस अगर मैं ओएफएस की बात करूं तो अप्रॉक्सीमेटली ऑफर फॉर सेल जो है कंपनी का वो 100 करोड़ का चल रहा है। कंपनी का ऑब्जेक्टिव क्या है, जो मैं हमेशा बात करता हूँ कि कंपनी के कुछ ऑब्जेक्टिव होते हैं 98% ऑफ the time. अगर आपने मेरी प्रीवियस ipo की वीडियो देखी तो आपको पता है कि 98% ऑफ the time company का ऑब्जेक्टिव क्या होता है ipo लाने का, which is prepayment and repayment of borrowings. ये आपका पहला है, ठीक है। अगर मैं सेकंड ऑब्जेक्टिव की बात करूं तो फंडिंग वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट, ये आपका कंपनी का सेकंड ऑब्जेक्टिव है ipo लेके आने का। जो कंपनी का थर्ड ऑब्जेक्टिव है, जो कंपनी का हमारी थर्ड ऑब्जेक्टिव है, उसको आर एंड डी में, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पैसा चाहिए एंड जनरल कॉर्पोरेट पर्पसेस। और जो कि 98% ऑफ the time जो कंपनी के you know reasons होते हैं ipo लाने के, 98% ऑफ the time यही रीजंस होते हैं, repayment and prepayment of borrowing, secondly funding working capital requirements, और थर्ड आपका आर एंड डी में कंपनी को पैसा चाहिए होता है and for general corporate purposes. So guys अगर नेक्स्ट स्लाइड पे चले तो गाइस जरा कंपनी के थोड़े फाइनेंशियल्स के बारे में बात कर लेते हैं हम, ठीक है। कंपनी के फाइनेंशियल्स क्या चल रहे हैं। सो गाइस अगर मैं टोटल एसेट्स की बात करूं सो 2021 में जो कंपनी के टोटल एसेट्स है वो अप्रॉक्सीमेटली 678.46 करोड़ के थे। अगर मैं इकतीस, ये हमारा 31 मार्च का डेटा भी एनालाइज कर रहे हैं, 31 मार्च 2021 में 678.46 करोड़ के कंपनी के टोटल एसेट्स थे। 2022 31 मार्च को 602.99 मतलब अप्रॉक्सीमेटली 603 करोड़ के टोटल एसेट्स थे। 31 मार्च 2023 में सात, अ, 705.09 करोड़ के उसके टोटल एसेट्स थे। और 30 सितंबर को हल्की से हमें डिप देखने को मिली थी और जो उसके एसेट्स थे वो 629.41 करोड़ के थे 2024 में। सॉरी ये 2023 का डेटा है, ये 2023 लिख लेना यहाँ पे। 30 सितंबर 2023 में 629.41 करोड़ का उसके टोटल एसेट्स थे। गाइस अगर मैं रेवेन्यू की बात करूं तो 2021 में 31 मार्च 2021 में जो कंपनी का, अ, रेवेन्यू था वो 524.36 करोड़ का था। 31 मार्च 2022 में जो कंपनी का रेवेन्यू था वो 848.96 करोड़ का था। 31 मार्च 2023 में जो कंपनी का रेवेन्यू था वो 723.40 करोड़ का था। और अगर मैं कंपनी के रेवेन्यू की बात करूं 30 सितंबर 2023 में तो वो करोड़ का था। गाइज अगर मैं पैट की बात करूं, और जिन लोगों को नहीं पता पैट क्या होता है, PAT is profit after tax. जो मेरी आईपीओ की वीडियो देखते हैं उनको ऑलरेडी पता है, बट जो पहली बार देखने मेरी वीडियो ipo की, पैट का मतलब होता है गाइस प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। 2021 में जो आपका पैट था वो अप्रॉक्सीमेटली 3.45 करोड़ का था। आपकी सारी की सारी figures, revenue, total assets, PAT, borrowing, सारी फिगर्स आपकी you know crore में है। अगर मैं बात करूं 2021 में, दोबारा रिपीट कर देता हूं, 3.45 करोड़ का आपका पैट था, 5.14 करोड़ का आपका पैट था इकतीस मार्च 2022 में। इकतीस मार्च 2023 में जो आपका पैट था वो 6.37 करोड़ का था, और एकदम बहुत अच्छा खासा, मतलब मैं बोलूंगा फोर टाइम से ज्यादा का जंप आपको देखने को मिला था 30 सितंबर 2023 में, जो कि आपका जो पैट था वो इंक्रीज होकर 27.46 करोड़ का हो गया था। गाइस अगर मैं बोरोइंग्स की बात करूं कि कंपनी के ऊपर बोरोइंग्स कितनी है, तो बोरोइंग्स 2021 में एज ऑफ 31 मार्च 2021 में कंपनी के पास बोरोइंग्स थी 101.76 करोड़ की। 31 मार्च 2022 में जो कंपनी की बोरोइंग्स थी वो 107.67 करोड़ की थी। 31 मार्च 2023 में जो कंपनी की बोरोइंग्स थी वो इंक्रीज होके 117.92, मतलब अप्रॉक्सीमेटली 118 करोड़ की इसकी बोरोइंग्स थी 31 मार्च 2023 में। और गाइज अगर मैं बोरोइंग्स की बात करूं कंपनी की, 30 सितंबर 2023 में वो घट के 72.84 हो गई थी बोरोइंग्स, जो कि अभी तक का लोएस्ट था अगर मैं बोरोइंग्स के टर्म में बात करूं। गाइज अगर थोड़े और फाइनेंशियल्स की हम बात करें, अगर थोड़ी बहुत और फाइनेंशियल रेशियोज के बारे में हम बात करें, तो कंपनी का जो रिटर्न ऑन इक्विटी है, जो आरओई है वो 13.38% का है। जो आरओसीई है, return on capital employed, ROCE जो है कंपनी का 10.92% का है। Price to book value company की 5.63 की चल रही है, 5.63 की चल रही है पीबी वैल्यू। अगर मैं PE ratio, price to earnings ratio की बात करूं तो 31.24 है। गाइज यही एक रीजन होता है कि आपका ओवर सब्सक्राइब हो रहा है ipo, आपका अंडर सब्सक्राइब हो रहा है, किस टाइप का ग्रे मार्केट प्रीमियम है उसके अकॉर्डिंग आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। उसके अकॉर्डिंग आपको एक लॉट में या जितनी भी आप लॉट apply कर रहे हो उसमें आपको कितना प्रॉफिट बनेगा, वो सब काफी ज्यादा पी रेशो के अकॉर्डिंग डिपेंड करता है। क्योंकि इस पी रेशो, कंपनी के पी रेशो जिस सेक्टर में आ रही है उससे जब कंपेयर करा जाता है तो उसके अकॉर्डिंग ही आपका you know एक पी रेशो प्लान होता है। सो गाइज अगर एक काम करते हैं, आप चलते जरा नेक्स्ट स्लाइड पे। सो गाइज अगर मैं पीयर कंपैरिजन की बात करूं, जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, मैं सारी वीडियोस में आपको पता है पीयर कंपैरिजन करता हूं। जो हमारी जो हमारी पहली कंपनी है सर्वोटेक पावर सिस्टम्स लिमिटेड, उसका जो पी रेशो चल रहा है वो 155.96 का चल रहा है। तो अब आप कंपेयर करके देखो कि जो हमारी ये जो कंपनी आ रही है कितने ही ज्यादा, मैं बोलूंगा फ्रेंडली और अंडर वैल्यूएशन पे आ रही है। अंडर वैल्यूएशन पी के अकॉर्डिंग जब हमने बात करी कि 30 से हल्का सा ज्यादा पीस का चल रहा है, और तभी इसका जो ग्रे मार्केट प्रीमियम मैं बताऊंगा आपको, आगे बने रहिएगा। आपकी पहली कंपनी है सर्वोटेक पावर सिस्टम्स लिमिटेड। अगर आप जो आपकी सेकंड कंपनी है आपकी HBL power systems limited, उसका जो पी रेशो चल रहा है वो अप्रॉक्सीमेटली 139.30 का आपका पी रेशियो चल रहा है, 139.30 का आपका पी रेशियो चल रहा है। और गाइज अगर मैं आपके ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करूं वो आपका अप्रॉक्सीमेटली 60% चल रहा है। और अभी तो आपका ipo जस्ट अनाउंस ही हुआ है और काफी ज्यादा दूर है अभी इसकी you know opening date. और अभी से इसका जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है वो 60 का आपको देखने को मिल रहा है। सो गाइज अगर मैं बात करूं कि आपको प्रॉफिट कितना हो सकता है, सो गाइज अगर मैं रिटेल कैटेगरी की बात करूं तो आपको अगर एक लॉट you know आपको एक लॉट मिल जाता है तो आपको अप्रॉक्सीमेटली पैंसठ सौ सिक्सटी फाइव हंड्रेड रुपीज का प्रॉफिट होगा। और गाइज आपको मैं एच एन आई के एच एन आई कैटेगरी के प्रॉफिट की बात करूं तो ग्रे मार्केट प्रीमियम जो हमारा 60% चल रहा है उसके अकॉर्डिंग 1 लाख का आपको प्रॉफिट होगा। ये मैं एक एक लॉट का डेटा आपको बता रहा हूं। गाइस रिटेल कैटेगरी में एक लॉट में आपको प्रॉफिट चल रहा है सिक्सटी फाइव हंड्रेड रुपीज और एच एन आई कैटेगरी जो प्रॉफिट चल रहा है वो सीधा 1 लाख रुपए चल रहा है, all because of 60% grey market premium, all because of a fair valuation according to the P, PE of the company. Guys, जो हमारी कंपनी exicom tele systems उसका जो, अ, 60% का ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है, all because of a fair valuation and under valuation, इसलिए इकतीस थर्टी वन का थर्टी वन के आसपास का इसका पी रेशो। और आप इंडस्ट्री स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग जो हमने बात करी और जो कंपनी है इसी you know इसी सेक्टर में उनका पी रेशियो चल रहा है 155.96 का, एक का चल रहा है 139.30 का, जो अप्रॉक्सीमेट 145 का इंडस्ट्री का पी निकल के आ रहा है। और अगर कोई कंपनी 31 पे आ रही है तो उसमें बहुत ही ज्यादा आपको ओवर सब्सक्रिप्शन हो सकता है देखने को मिले, काफी ज्यादा टाइम्स हो सकता है इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम, अ, 200% 300% भी आपको you know जाता हुआ दिखे, क्योंकि अभी तो you know अभी तो इशू साइज ओपन भी नहीं हुआ है, तो और हो सकता है ओवर सब्सक्राइब हो और आपको तगड़ा you know gain देखने को मिले। सो गाइज अगर एक हमको थोड़ी इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में बात करें, सो गाइज इंपॉर्टेंट डेट्स पे आ जाते हैं, थोड़ा इंपॉर्टेंट डेट्स के ऊपर बात करते हैं। सो गाइस जो ओपनिंग डेट है आपकी, ओपनिंग डेट आपकी 27 फरवरी की, 27 फरवरी को आपकी ipo ओपन होगा। और जो क्लोजिंग डेट है आपकी ipo की वो 29 फरवरी की है। और गाइस मैं बेसिस ऑफ अलॉटमेंट की बात करूं तो 1 मार्च को, 1 मार्च की डेट है। और गाइस अगर मैं रिफंड्स की बात करूं तो 4 मार्च को आपके रिफंड्स क्रेडिट हो जाएंगे जिन लोगों को अलॉटमेंट नहीं मिली। और गाइस जो आपके शेयर्स क्रेडिट होंगे जिन लोगों को अलॉटमेंट मिल चुकी है वो 4 मार्च को आपके शेयर्स क्रेडिट होंगे। और गाइस अगर मैं लिस्टिंग डेट की बात करूं सो जो लिस्टिंग डेट है जो, अ, एनएससी बीएसई पे आपका you know ये जो स्टॉक है लिस्ट होगा तो 5 मार्च को इसकी लिस्टिंग डेट है। गाइज अगर मैं लॉट साइज की बात करूं कि एक लॉट में कितने शेयर्स हैं तो आपके अप्रॉक्सीमेटली 100 शेयर्स हैं एक लॉट में। और गाइज अगर मैं प्राइस रेंज की बात करूं तो 135 से 142 है। और गाइज जिन लोगों ने मेरी ipo की वीडियो देखी ऑलरेडी जानते हैं कि 135 आपका फ्लोर प्राइस होता है और 142 का जो प्राइस होता है उसको हम कहते हैं कट ऑफ प्राइस या cap price. So guys price range हमारी है 135 से लेकर 142 तक। गाइज जो मिनिमम इन्वेस्टमेंट है रिटेल कैटेगरी की एक लॉट की वो 13,500 है और एक लॉट की रिटेल कैटेगरी की जो मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट है वो आपकी 14,200 रुपए है। जब आप फ्लोर प्राइस को इंटू 100 कर दोगे, एक लॉट में जितने शेयर्स हैं आपको मिनिमम इन्वेस्टमेंट निकल के आ जाएगी। और जो एक लॉट की आपकी मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट है वो 142 इंटू 100 कर दोगे तो 14,200 की आपकी निकल के आ जाएगी। गाइस क्योंकि ये बहुत ज्यादा सब्सक्राइब होने वाला है, ओवर सब्सक्राइब बहुत ज्यादा होने वाला है ipo, क्योंकि करंटली इतने अच्छे इतने और तगड़े पीई पे आ रहा है। इंडस्ट्री के अकॉर्डिंग 145 का पीई और एक कंपनी 31 का पीई लेके आ रही है, तो कहीं ना कहीं बहुत ही ज्यादा अच्छा ओवर सब्सक्रिप्शन आपको देखने को मिल रहा है। ऑलरेडी 60% का ग्रे मार्केट प्रीमियम कंपनी का चल रहा है। सो गाइस जो मिनिमम रिटेल कैटेगरी में जो नंबर ऑफ लॉट्स है वो एक है और जो मैक्सिमम रिटेल कैटेगरी में आप 14 लॉट तक apply कर सकते हो। गाइस जितने ज्यादा लॉट apply करोगे उतने कम चांसेस होंगे। एक एक लॉट अपने हर फैमिली मेंबर के डीमैट अकाउंट से apply कर सकते हो for better chances of you know, uh, getting allotment of the shares of the IPO. कहीं ना कहीं अच्छा ओवर सब्सक्रिप्शन देखने को मिलेगा, तो कोई पॉइंट नहीं है। हमें क्या करना है, हमें कट ऑफ प्राइस या कैप प्राइस हमने चौदह हज़ार दो सौ पे apply करना है और एक लॉट जितना हम कर सकते हैं उतना ही, क्योंकि बहुत ही अच्छा ओवर सब्सक्रिप्शन हमें इस कंपनी में देखने को मिलेगा, क्योंकि ऑलरेडी साठ परसेंट ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है। अगर गाइस मैं स्मॉल एच एन आई कैटेगरी की बात करूँ, स्मॉल एच एन आई कैटेगरी में जो आपके मिनिमम लॉट साइज है जो आपको uh, मिलेगा वो पंद्रह का लॉट साइज है और maximum small H N I category में सत्तर लॉट आप apply कर सकते हो। और जो आपकी बिग एच एन आई कैटेगरी है उसमें मिनिमम जो आप लॉट्स apply कर सकते हो सेवेंटी वन के, और मैक्सिमम आप जितने बढ़ाते जाओगे उतने आपके अलॉटमेंट के चांसेस कम होते रहेंगे, क्योंकि ऑलरेडी साठ परसेंट का ग्रे मार्केट प्रीमियम अभी कंपनी का चल रहा है। और अभी कंपनी की ओपनिंग डेट जो है वो सत्ताईस फरवरी की, ओपन होने में इसको काफी टाइम है। सो गाइज कहीं ना कहीं अगर आपको इस आईपीओ में अपने अलॉटमेंट के चांसेस बढ़ाने हैं, आप अपने हर फैमिली मेंबर के अकाउंट से एक एक लॉट आपको apply कर देना है। अगर आपके पर्सनली पांच डीमैट अकाउंट है तो आपको बिल्कुल भी नहीं करना कि आप पांचों डीमैट अकाउंट से एक एक लॉट apply कर रहे हो, क्योंकि गाइस उस केस में क्या होगा, एक्सचेंज आपकी जो रिक्वेस्ट है आईपीओ की वो रिजेक्ट कर देगा, क्योंकि आपके जो सारे डीमैट अकाउंट है वो एक ही पैन कार्ड से लिंक्ड है, तो वो, वो हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। एक एक लॉट हर फैमिली के मेंबर के अकाउंट से हमें मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट जो हमारी चौदह हज़ार दो सौ की है, हमें कट ऑफ प्राइस या कैप प्राइस पे apply कर देना चौदह हज़ार दो सौ के, तो कहीं ना कहीं हमें एक अलॉटमेंट के चांसेस हमारे बढ़ जाएंगे अगर हम हर फैमिली मेंबर के अकाउंट से। और क्योंकि बहुत ही ज़्यादा अच्छी कंपनी, बहुत ही बेहतरीन कंपनी है ये, मैं पी रेशो के अकॉर्डिंग आपको बताई, और ऑलरेडी बहुत अच्छा ग्रे मार्केट प्रीमियम इसका चल रहा है। सो गाइस अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ हमारी इस exicom tele systems के आईपीओ का review को जरूर शेयर करना और मेरे को कमेंट सेक्शन बताना कैसे आप एंजॉय कर रहे हो उसकी सीरीज और क्या मैं आप लोगों के लिए वीडियोस बनाऊं, क्या आप हमारी आईपीओ की सीरीज को एंजॉय कर रहे हो। और गाइस लास्ट अलॉटमेंट आपको कौन से आईपीओ की मिली थी मेरे को फटाफट कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और गाइस अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करना जो आईपीओ में अलॉटमेंट करके अच्छा पैसा बनाते हैं और वो बनाते आ रहे हैं कंसिस्टेंटली, ताकि एक और आईपीओ में वो पैसा बना पाए। जिसमें मैंने प्रॉफिट की बात करी कि एक लॉट में अगर आपको रिटेल कैटेगरी में सब्सक्रिप्शन मिल जाता है आईपीओ का तो सिक्सटी फाइव हंड्रेड रुपीज का आपको प्रॉफिट सीधा सीधा मिल रहा है और ये प्रॉफिट इंक्रीज ही होना है यहाँ से, क्योंकि अभी जो हमारा इशू है वो ओपन भी नहीं हुआ है और ऑलरेडी साठ परसेंट का ग्रे मार्केट प्रीमियम इसका चल रहा है, क्योंकि companies you know coming at an excellent valuation according to the industry standard, क्योंकि इंडस्ट्री का पी जो चल रहा है, जो इसके सेक्टर का पी चल रहा है वो एक सौ पैंतालीस का चल रहा है approx. So guys thank you for watching all our videos, please like share and subscribe to our channel. We'll be back with another great video for you guys. Thank you so much for watching. See you guys, bye.